Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत बढ़िया होंगे, मजे में होंगे। मैं भी बिल्कुल बढ़िया हूँ। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमने DSSSB PRT से रिलेटेड एक पेडागोजी सीरीज स्टार्ट की है। तो आज की इस वीडियो में उसी सीरीज का नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे। और आज का हमारा टॉपिक है Herzberg's two factor theory, यानी कि Herzberg की टू फैक्टर थ्योरी, जो कि एक Motivation की थ्योरी है। आप सभी जानते हैं हम Motivation का टॉपिक बिल्कुल डिटेल में कवर कर रहे हैं। तो Motivation की दो थ्योरीज मैं ऑलरेडी करवा चुकी हूँ। कौन कौन सी? मैस्लो की नीड हायरार्की थ्योरी और एल्डरफर्स की ERG theory. ठीक है, आज ये हमारी तीसरी थ्योरी है Herzberg की टू फैक्टर थ्योरी। इस थ्योरी को करवाने से पहले आप लोगों को बताना चाहूंगी कि ये जो थ्योरी है, यानी कि जो Motivation का टॉपिक है, न केवल आपके DSSSB PRT में है, बल्कि B.Ed, M.Ed, UGC NET का जो प्रिपरेशन कर रहे हैं एजुकेशन में, उन सभी बच्चों के लिए भी ये टॉपिक बहुत हेल्पफुल है। और Motivation की थ्योरीज आपको हर जगह देखने को मिलेंगी, चाहे आप BBA कर रहे हो, BCA कर रहे हो, ठीक है, BCom कर रहे हो, तो हर जगह आपको ये Motivation का टॉपिक देखने को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। सबसे पहले बात करते हैं Herzberg के बारे में। तो देखिए इनका पूरा नाम क्या था? इनका पूरा नाम था फ्रेडरिक Herzberg. ठीक है, क्या नाम था? फ्रेडरिक Herzberg एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट थे। अगर हम बात करें Herzberg की, तो Motivational Theories और मैनेजमेंट के ओरिजिनल थिंकर थे, यानी कि इनका जो काम था बिल्कुल ओरिजिनलिटी पर बेस्ड था। अगर हम बात करें एल्डरफर्स की ERG theory की, तो देखिए उनकी जो थ्योरी थी वो टोटली मैस्लो की थ्योरी पर बेस्ड थी। ठीक है, तो इनकी जो थ्योरी है टू फैक्टर थ्योरी, वो इनकी अपनी ओरिजिनल Motivation की थ्योरी है। ठीक है जी, अब इस थ्योरी को जो है टू फैक्टर थ्योरी के नाम से भी जाना जाता है। टू फैक्टर थ्योरी है Motivation की। इसके अलावा Herzberg's Motivation Hygiene Theory नाम से भी जाना जाता है और ड्यूअल फैक्टर थ्योरी भी इसको कहा जाता है। टू फैक्टर यानी कि टू फैक्टर की बात की गई है, ड्यूअल फैक्टर भी दो फैक्टर्स की बात की गई है। Motivation Hygiene Theory इसको क्यों कहा जाता है ये मैं आप लोगों को अभी आगे बताऊंगी। तो देखिए इनकी जो थ्योरी, यानी कि इन्होंने जो थ्योरी प्रपोज की, इनकी जो थ्योरी थी वो किस तरह से एग्जिस्टेंस में आई, उसकी मेथोडोलॉजी क्या थी, पहले उस मेथोडोलॉजी को हम समझते हैं। तो उन्होंने क्या किया, लोगों से एक सिंपल क्वेश्चन पूछा। क्या पूछा? What do people want from their jobs, यानी कि लोग अपनी जॉब से क्या एक्सपेक्ट करते हैं, क्या चाहते हैं वो अपनी जॉब से। और जो दूसरा क्वेश्चन था वो क्या था, he asked people to explain when in job they felt good and when they felt bad. और उन्होंने लोगों से पूछा कि आप एक्सप्लेन कीजिए कि जब आप जॉब में होते हैं तो कौन सी सिचुएशंस ऐसी होती हैं जब आप अच्छा फील करते हैं और कब आप बुरा फील करते हैं। ठीक है, तो बेसिकली Herzberg क्या कर रहे थे, वो लोगों की एक्सपेक्टेशंस को मेजर कर रहे थे, यानी कि जॉब के प्रति लोगों की क्या एक्सपेक्टेशंस है। तो कहीं ना कहीं इस थ्योरी में जो है दो क्वेश्चन इंक्लूड हैं। कौन कौन से? First is what do people want from their jobs and second one is What do people felt good about their jobs and what do people felt bad about their jobs। तो ये कहीं ना कहीं उनकी थ्योरी से रिलेटेड की क्वेश्चन थे। जब उन्होंने ये क्वेश्चन पूछा तो लोगों ने क्या किया, रिस्पॉन्ड करना शुरू किया, यानी कि लोगों ने रिस्पॉन्ड दिए, तो जो रिस्पॉन्सेज आए, the responses were collected and categorized into two categories। तो जो भी रिस्पॉन्सेज आए उसको उन्होंने दो कैटेगरीज में कैटेगराइज किया। कौन कौन सी? First is motivational factor and second is hygiene factor। तो ये रीजन था कि इनकी जो थ्योरी थी उसको मोटिवेशन हाइजीन थ्योरी भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें दो फैक्टर्स की बात की गई है, Motivational Factors और hygiene factors. That's the reason this theory is called motivation hygiene theory. तो इस थ्योरी की जो की फाइंडिंग्स निकल कर आई, वो की फाइंडिंग्स जो है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी। क्या थी कि जो सेटिस्फाइड लोग थे, जो अपनी जॉब से सेटिस्फाइड थे, वो कौन कौन सी चीज़ों से सेटिस्फाइड थे। तो इसको इन्होंने क्या कहा, इंट्रिंसिक या Motivation Factors. किस तरह से वो सेटिस्फाइड थे? They are looking for advancement, they are looking for recognition, they are looking for responsibilities, they are looking for achievement. यानी कि इन सब चीज़ों के लिए वो काम करना चाह रहे थे, इन सब चीज़ों से वो सेटिस्फाइड थे, ये चीज़ उनको मोटिवेट कर रही थी। इसको उन्होंने क्या कहा, इंट्रिंसिक Motivation फैक्टर, या आप इसको सेटिस्फायर भी कह सकते हैं। ऑन the other side, यानी कि दूसरी तरफ क्या था, यानी कि जो व्यक्ति अनसेटिस्फाइड थे या डिससेटिस्फाइड थे, उनका क्या कैटेगराइजेशन था, वो कौन कौन सी चीजें थी जिससे लोग डिससेटिस्फाइड थे, ठीक है। तो डिससेटिस्फैक्शन को उन्होंने एक्सट्रिंसिक या Hygiene Factors का नाम दिया है, या इनको मेंटेनेंस फैक्टर्स या डिससेटिस्फायर भी कहा जा सकता है। तो कौन कौन सी चीजों से व्यक्ति परेशान थे, यानी कि सुपरविजन से वो परेशान थे, कहीं ना कहीं पे या सैलरी को लेकर उनको परेशानी हो रही थी, कुछ लोग कंपनी की पॉलिसीज से खुश नहीं थे, वर्किंग कंडीशन उनकी बेहतर नहीं थी, रिलेशनशिप उनके उनके सबॉर्डिनेट्स या एम्प्लॉयज के साथ बेहतर नहीं थे। ये सारी चीजें थी जिसके कारण जो है लोग डिससेटिस्फाइड थे। तो ये कुछ रीजन थे जो निकल कर सामने आए कि जो सेटिस्फाइड पीपल थे उन्होंने क्या कहा और जो अनसेटिस्फाइड या डिससेटिस्फाइड पीपल थे उनका क्या कहना था। तो उन्होंने कंक्लूड किया कि जो सेटिस्फैक्शन के फैक्टर्स हैं वो किससे डिफरेंट है, जो अनसेटिस्फैक्शन या डिससेटिस्फैक्शन के फैक्टर से बिल्कुल डिफरेंट है। तो उन्होंने क्या कंक्लूड किया कि अगर ये जो डिससेटिस्फैक्शन के फैक्टर हैं, यानी कि जो Hygiene Factors हैं, इनको एलिमिनेट कर दिया जाए। एलिमिनेट का मतलब इनको रिमूव कर दिया जाए, या जैसे सुपरविजन को बेहतर कर दिया जाए, सैलरी को अच्छा कर दिया जाए, कंपनी पॉलिसीज को बेहतर कर दिया जाए, वर्किंग कंडीशन या सबॉर्डिनेट्स के साथ उनके रिलेशनशिप बेहतर हो जाए, तो क्या होगा कि सिर्फ सिर्फ डिससेटिस्फैक्शन रिमूव होगा, ठीक है। यानी कि डिससेटिस्फैक्शन को दूर करेंगे, यहाँ पर Motivation नहीं होने जा रहा, यानी कि Motivation के फैक्टर तो बिल्कुल अलग हैं, ठीक है। तो सिर्फ डिससेटिस्फैक्शन दूर होगा, Motivation नहीं होगा। तो Herzberg ने क्या किया, यानी कि उन्होंने जो ट्रेडिशनल व्यू पॉइंट था उसको बिल्कुल चेंज कर दिया। देखिए ट्रेडिशनल व्यू पॉइंट क्या कहता है कि भाई सेटिस्फैक्शन का ऑपोजिट क्या होगा, डिससेटिस्फैक्शन। लेकिन Herzberg का व्यू क्या है, यानी कि Herzberg ने एक नई थ्योरी दी जिसका दो कॉन्टिन्यूम हो सकते हैं, कौन कौन से, यानी कि सेटिस्फैक्शन का ऑपोजिट होगा नो सेटिस्फैक्शन, जिसको उन्होंने मोटिवेटर्स कहा है, और डिससेटिस्फैक्शन का ऑपोजिट होगा नो डिससेटिस्फैक्शन, जिसको उन्होंने Hygiene Factors दिया है। तो Herzberg ने जो ये नया कॉन्टिन्यूम बनाया उसके पीछे उन्होंने रीजन क्या दिया, उनका मानना था कि जो डिससेटिस्फैक्शन के फैक्टर हैं वो Motivation के फैक्टर से बिल्कुल डिफरेंट है, यानी कि अगर ये जो डिससेटिस्फैक्शन के फैक्टर्स हैं इनको कम कर दिया जाए, रिड्यूस कर दिया जाए, तो उससे Motivation इंक्रीज नहीं हो रहा। क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि जो मोटिवेटर्स हैं यानी कि जो Motivation के फैक्टर हैं वो तो बिल्कुल डिफरेंट। तो Herzberg ने कौन से टू फैक्टर्स की बात की है, मोटिवेटर्स और हाइजीन फैक्टर। यहाँ से ही आपको क्लैरिटी हो गई होगी, लेकिन ये जो दो फैक्टर्स हैं इनकी क्या क्या करैक्टरिस्टिक्स हो सकती हैं एक बार हम और डिटेल में इनको समझ लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Hygiene Factors की। तो मैं पहले ही बता चुकी हूँ Hygiene Factors को मेंटेनेंस फैक्टर्स या एक्सट्रिंसिक फैक्टर्स या इनको जो है डिससेटिस्फायर भी कहा जाता है। ये किससे रिलेटेड होते हैं? जो कि कंडीशन से रिलेटेड होते हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं, ये सिर्फ डिससेटिस्फैक्शन को रिमूव करते हैं, एक तरह से प्रिवेंटिव मेजर का काम करते हैं। जैसे अगर हम बात करें फिजिकल हाइजीन की, देखिए हाइजीन अपने आप में एक खुद मेडिकल टर्म है, ठीक है। They do not lead to growth, यानी कि ग्रोथ को नहीं इंक्रीज करेंगे। ये किससे प्रिवेंट करेंगे? डिटोरिएशन, यानी कि जो बीमारी है किसी व्यक्ति को, फिजिकल प्रॉब्लम है, उसको दूर करेंगे, ठीक है, उससे व्यक्ति की ग्रोथ नहीं होने जा रही। तो देखिए ये जो Hygiene Factors हैं ये पॉजिटिव सेटिस्फैक्शन को बढ़ाते नहीं हैं लॉन्ग टर्म के लिए। ये क्या करते हैं, अगर ये नहीं होंगे तो क्या होगा, डिससेटिस्फैक्शन बढ़ जाएगा। तो ये क्या है, ये एक्सट्रिंसिक टू वर्क है, इंट्रिंसिक नहीं है। ये क्या करते हैं, ये Motivation को इम्प्रूव नहीं करते, ग्रोथ को इम्प्रूव नहीं करते, सिर्फ जो परफॉर्मेंस में लॉस हो रहा है उससे प्रिवेंट करते हैं, उससे बचाते हैं। तो जो Hygiene Factors हैं उसमें कौन कौन से फैक्टर्स आ जाएंगे, पे आ जाता है, physical working condition, status, interpersonal relationship, job security. तो ये वो फैक्टर्स हैं, यानी कि पे को इंक्रीज कर दें, फिजिकल वर्किंग कंडीशन अच्छी हो जाए, स्टेटस को बढ़ा दिया जाए, उनके आपसी संबंध बेहतर हो जाए, उनको जॉब की सिक्योरिटी रहे, तो इससे क्या होगा, एम्प्लॉयज के बीच जो डिससेटिस्फैक्शन था वो क्या होगा, वो कम हो जाएगा, वो रिमूव हो जाएगा, लेकिन इससे Motivation इंक्रीज नहीं होगा क्योंकि Motivation के फैक्टर तो दूसरे हैं। तो Hygiene Factors और मेंटेनेंस फैक्टर्स का मतलब क्या होता है, कौन कौन से होते हैं Hygiene Factors और इनका काम क्या होता है, I hope आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। अब हम बात करेंगे मोटिवेटर्स या इंट्रिंसिक फैक्टर्स को। तो हमने देखा कि भाई Herzberg का क्या मानना है कि जो Hygiene Factors हैं वो बिल्कुल डिफरेंट होते हैं किससे, मोटिवेटर्स या Motivation के फैक्टर से। Motivation के फैक्टर क्या करते हैं, पॉजिटिव सेटिस्फैक्शन को इंक्रीज करते हैं। ये क्या होते हैं, इनहेरेंट टू वर्क होते हैं, इंट्रिंसिक होते हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं, यानी कि ये मोटिवेट करते हैं एम्प्लॉयज को किसके लिए, सुपीरियर परफॉर्मेंस के लिए। Any manager wish to increase motivation and performance above the average level, they must enrich the work and increase a person's freedom on the job. देखिए कोई मैनेजर अगर ये जो Motivation के फैक्टर्स है इनको इंक्रीज कर देता है तो क्या होगा, वर्क भी इनरिच होगा, यानी कि काम भी व्यक्ति बेहतर तरीके से करेंगे और उनकी जॉब के प्रति जो फ्रीडम है वो भी इंक्रीज होगी।
तो ये जो Motivation के फैक्टर हैं ये क्या करते हैं, सेटिस्फेक्शन प्रोवाइड करते हैं जॉब परफॉर्मेंस के प्रति, तो इनको क्या कहा जाता है, सेटिस्फायर भी कहा जाता है। कौन कौन से हैं Motivation के फैक्टर? Recognition, यानी कि इस तरह के लोग क्या करते हैं, they are looking for recognition, they are looking for sense of achievement, responsibility, growth के लिए ये लोग काम करते हैं, ठीक है। Herzberg के द्वारा जो टू फैक्टर्स की बात की गई है, Hygiene Factors और मोटिवेटर्स, इनको हमने बिल्कुल डिटेल में समझा। अब आप लोगों को पता होना चाहिए कि ये जो दो फैक्टर्स की बात इनके द्वारा की गई है इनमें किस तरह का रिलेशनशिप है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनमें किस तरह का रिलेशनशिप है, यानी कि जो मोटिवेटर्स हैं वो क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं किसको, Job Satisfaction को। लेकिन जो Hygiene Factors है वो क्या करते हैं, यानी कि ये जो पुअर Hygiene Factors हैं ये डिक्रीज करते हैं एम्प्लॉयज Job Satisfaction को, ठीक है। अगर ये जो Hygiene Factors हैं ये अच्छे नहीं होंगे तो क्या होगा, डिक्रीज होगा Job Satisfaction, ठीक है। तो इसमें किस तरह का रिलेशनशिप है, इनवर्स रिलेशनशिप। तो दोस्तों ये थी Herzberg की Two Factor Theory, जिसमें उन्होंने टू फैक्टर्स की बात की है, Hygiene Factors और Motivation Factors, ठीक है। इन दोनों तरह के फैक्टर्स में किस तरह का रिलेशनशिप है, किस तरह की करैक्टरिस्टिक्स इनकी होंगी, ये हमने बिल्कुल डिटेल में समझा। अब एक और एग्जाम्पल से इस कॉन्सेप्ट को मैं आप लोगों को क्लियर करने की कोशिश करती हूँ ताकि ये थ्योरी आप लोगों को बिल्कुल अच्छे से समझ आ जाए, ठीक है। टू फैक्टर्स की बात कौन करते हैं, Herzberg करते हैं। कौन कौन से टू फैक्टर्स हैं, Hygiene Factors और Motivation के फैक्टर्स। उन्होंने कहा Job Satisfaction कब होगा और जॉब डिससेटिस्फैक्शन कब होगा। तो जो Job Satisfaction है वो किससे इन्फ्लुएंस है, हमने अभी पीछे देखा, यानी कि Motivation के जो फैक्टर्स हैं वो किसको इन्फ्लुएंस करते हैं, Job Satisfaction को। यानी कि अगर ये जो Motivation के फैक्टर्स हैं इनको इंप्रूव कर दिया जाए तो क्या होगा, Job Satisfaction इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। कौन कौन से फैक्टर्स हैं, अचीवमेंट है, Recognition है, responsibility, the work itself, advancement, personal growth. ये किसके फैक्टर्स हैं, यानी कि कौन से फैक्टर्स हैं, ये मोटिवेटर्स हैं, ठीक है। अगर इनको इंक्रीज कर दिया जाए तो क्या होगा, Job Satisfaction इंक्रीज हो जाएगा। अब दूसरी तरफ वो जॉब डिससेटिस्फैक्शन की बात करते हैं। अब ये जो डिससेटिस्फैक्शन वाले फैक्टर्स हैं ये किससे इन्फ्लुएंस होते हैं, हाइजीन फैक्टर से। तो उनका मानना है कि अगर ये जो Hygiene Factors हैं इनको इम्प्रूव कर दिया जाएगा तो जॉब के प्रति जो डिससेटिस्फैक्शन है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। यानी कि कौन कौन से फैक्टर्स हैं, यानी कि वर्किंग कंडीशन उनकी बेहतर नहीं है, कोवर्कर के साथ रिलेशनशिप अच्छे नहीं है, पॉलिसीज और रूल्स अच्छे नहीं है, base wage, salary, supervisor quality, ठीक है। अगर इनको अच्छा कर दिया जाए तो क्या होगा कि जो लोगों को डिससेटिस्फैक्शन था वो क्या होगा, वो कम हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी Herzberg की टू फैक्टर थ्योरी। अब इस थ्योरी का कुछ क्रिटिसिज्म भी हुआ है, तो क्या क्या क्रिटिसिज्म हुआ है, कुछ मेन मेन पॉइंट्स यहाँ हम डिस्कस कर रहे हैं। फर्स्ट पॉइंट क्या है, the factors considered very narrow in scope. यानी कि जो फैक्टर कंसीडर किए गए हैं, सिर्फ टू फैक्टर्स की बात की गई है, तो वो क्या है, नैरो स्कोप है, और भी फैक्टर्स वो इंक्लूड कर सकते थे, ठीक है। The overall methodology of the theory was question. देखिए ये जो थ्योरी की मेथोडोलॉजी है ये अपने आप में ही एक क्वेश्चन बनी हुई है, यानी कि बहुत सारे लोगों ने इसको माना ही नहीं, क्योंकि उन्होंने जो दो कॉन्टिन्यूम की बात की है वो लोगों को समझ ही नहीं आया। Next, Herzberg assume that satisfaction is connected to productivity. देखिए उन्होंने कहा कि जो लोग सेटिस्फाइड हैं वो प्रोडक्टिव होंगे, तो ये बिल्कुल ऐसा नहीं है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे रिसर्चेज आए, बहुत सारी स्टडीज हुई जिसमें ये भी प्रूव हुआ है कि जो लोग सेटिस्फाइड हैं वो प्रोडक्टिव नहीं है। Next, the theory was inconsistent in nature. देखिए बहुत ही इनकंसिस्टेंसी है थ्योरी में, कहीं पर भी कंसिस्टेंसी आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो ये कुछ मेन मेन पॉइंट थे जिसके कारण इनकी इस थ्योरी का क्रिटिसिज्म भी हुआ है। तो दोस्तों ये थी Herzberg की टू फैक्टर थ्योरी। अगली थ्योरी में हम क्या डिस्कस करेंगे, यानी कि कौन सी Motivation की थ्योरी को करेंगे। अगली थ्योरी में हम बात करेंगे मैक्लेलैंड की नीड थ्योरी, थ्री नीड थ्योरी है, उसको हम बिल्कुल डिटेल में समझेंगे। तो मिलती हूँ आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में। Really good, take care of yourself. देखिए अगर सेशन आप लोगों को पसंद आता है तो please like, share and do subscribe Education classes. किसी प्रकार का क्वेश्चन, क्वेरीज, फीडबैक कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं, do comment in the comment section.